ए, एक दो तीन चार। है एक दो तीन चार। क्या हल्का क्या होता भार, ऊपर नीचे दूर पास, जमा घटा गुणा और भाग।
अरे ठहरो, जरा समझ तो ले।
C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है। कक्षा चार की गणित की पाठ्यपुस्तक के एक पाठ पर आधारित कार्यक्रम, कितना हल्का, कितना भारी।
नमस्ते बच्चों। नमस्ते नमस्ते। अरे भाई आज तो तुम लोग बहुत जल्दी आ गए हैं?
हमें आज कहानी भी तो सुननी है। पर भैया आज दीदी क्यों नहीं आई?
हाँ। हाँ ये बात तो है। हाँ?
अनंत लो मैं भी आ गई।
अरे अरे आओ। नमस्ते बच्चों नमस्ते आ जाओ।
नमस्ते नमस्ते।
लो भाई बढ़िया हो ना?
कैसे हो बच्चों? तो अनंत आज तुमने बच्चों को बताया कि हम इन्हें कौन सी कहानी सुनाने वाले हैं?
बस वही तो बताने वाला था। बच्चों आज हम सुनाएँगे एक घोड़े की कहानी।
घोड़ा बहुत तेज दौड़ता है ना।
हाँ।
मैं एक बार घोड़े पे बैठा भी था।
अच्छा।
अच्छा बस एक ऐसा ही घोड़ा था जैजू और मन्नू के पास।
जैजू मन्नू कौन थे?
बच्चों जैजू और मन्नू बिल्कुल तुम्हारी तरह प्यारे प्यारे नन्हे मुन्ने बच्चे थे।
बच्चे थे।
और उनके पास था एक घोड़ा।
घोड़ा।
हाँ।
वो घोड़ा ते, बहुत तेज दौड़ता था।
हाँ बहुत तेज।
हाँ। अरे वो तो बहुत ही ताकतवर भी था और बहुत ही ज़्यादा हट्टा कट्टा घोड़ा था। और पता है वो सात सौ किलोग्राम भार उठा सकता था।
सात सौ किलोग्राम।
हाँ और वो भी बड़े आराम से।
सात सौ किलोग्राम।
हाँ।
इतना ज़्यादा उठा लेता था वो घोड़ा।
हाँ श्रेया, अरे वो तो बहुत ताकतवर था।
लेकिन वो थोड़ा आलसी भी था। हम्म आलसी।
हाँ बच्चों, काम करने का उसका मन ही नहीं करता था। वो तो बस सोता रहता था घोड़े बेचकर।
पर वो तो खुद ही एक घोड़ा था।
हाँ। <laughs> लेकिन बच्चों, ये तो कहावत है ना, घोड़े बेच के सोना है।
फिर क्या हुआ?
फिर एक बार जैजू और मन्नू अपना मकान बदल रहे थे। वो घर का सारा सामान घोड़ा गाड़ी में लादने लगे।
और फिर जैजू और मन्नू के पिताजी ने कहा हाँ, सबसे पहले इस पानी की टंकी को रख देता हूँ घोड़ा गाड़ी पर।
फिर जैजू और मन्नू की मम्मी बोली,
ये रहे पाँच बोरी गेहूँ, इन्हें भी रख देती हूँ।
अरे अरे भाई ये तीन मेज तो रह ही गए। अरे पापा।
अरे बेटा ले आ ले आ। और घोड़ा कहने लगा,
अरे इतना भार, अरे मैं कैसे उठाऊं? पहले ही बहुत थक गया हूँ।
अरे रुको रुको, चार कुर्सियाँ भी बाकी हैं। और उसके बाद जैजू और मन्नू ने चार कुर्सियाँ, एक अलमारी, दो गद्दे, तीन बोरी चावल और रखे।
तब घोड़ा बोला,
अरे इतना भार।
अरे रुको रुको रुको, अभी तो और भी सामान है। और तब जैजू और मन्नू ने एक बाँस की सीढ़ी, कुछ और बर्तन भी रख दिए।
और बच्चों घोड़ा बोला,
अरे अरे अब मैं और नहीं उठा सकता इतना भार। अरे इतना सारा सामान, आज तो मेरी तबीयत भी ठीक नहीं है। मेरे सिर में तो बहुत तेज दर्द हो रहा है। अरे
घोड़ा बोला, मेरे पैर में भी दर्द हो रहा है। दर्द हो गया। फिर क्या हुआ?
और तब जैजू और मन्नू के पापा ने उनसे कहा,
जैजू मन्नू।
जी पिताजी। जी पिताजी।
हम भाई लगता है घोड़े की तबीयत ठीक नहीं है। अरे वो 700 किलोग्राम से ज़्यादा भार नहीं उठा सकता।
वो बहुत भारी हो गया था। क्या वो एक हज़ार किलोग्राम हो गया था?
अरे रुको रुको, पहले तो जैजू और मन्नू के पापा ने उन्हें सामान के बारे में बताया, वज़न के बारे में जानकारी दी और फिर जैजू और मन्नू सामान का भार जोड़ने लगे।
हाँ बच्चों, तुम भी जैजू और मन्नू का साथ दो और उनके साथ मिलकर सामान का भार जोड़ो।
ठीक है।
हाँ, तो एक गेहूँ की बोरी का वज़न है सौ किलोग्राम।
सौ किलोग्राम।
हाँ, और एक चावल की बोरी और एक अलमारी मिलाकर हुई एक सौ पाँच किलोग्राम।
एक सौ पाँच किलोग्राम।
तो बच्चों बताओ कुल कितना भार हुआ?
हम्म
सौ और एक सौ पाँच किलोग्राम।
दो सौ पाँच
दो सौ पाँच क्या?
ग्राम।
सिर्फ़ ग्राम?
किलोग्राम।
शाबाश, ये हुई ना बात, 205 किलोग्राम।
किलोग्राम।
हाँ, तो अब बारी आती है कुर्सी की। एक कुर्सी का भार है पाँच किलोग्राम। कितने किलोग्राम है?
पाँच किलोग्राम।
और पहले जो भार था वो था 205 किलोग्राम। तो अब हमने इसमें पाँच किलोग्राम और जोड़े तो कितना भार हो गया?
दो सौ दस किलोग्राम।
शाबाश, इसी बात पे हो जाए ताली।
हाँ तो भाई अब बारी आती है पानी की टंकी की। और जानते हो पानी की टंकी का भार कितना है?
कितना है?
पचास किलोग्राम।
पचास किलोग्राम।
हाँ तो अब बताओ कुल मिलाकर कितने किलोग्राम हुए? अभी तक भार था 210 किलोग्राम। उसमें हमने पानी की टंकी का भार जोड़ दिया यानी कि 50 किलोग्राम जोड़ दिया। तो कुल मिलाकर कितने किलोग्राम भार हो गया?
दो सौ पैंतीस किलोग्राम।
200
पैंतीस किलो।
अरे नहीं बचवा 235 नहीं। 210 किलोग्राम और 50 किलोग्राम पानी की टंकी का भार मिलाया तो कुल मिला के कितना भार हो गया?
दो सौ साठ किलोग्राम।
शाबाश! इसी बात पर बजाओ ताली। तो 260 किलोग्राम के बाद आया 10 किलोग्राम का मेज।
दो सौ सत्तर ग्राम।
सिर्फ़ ग्राम।
किलोग्राम।
शाबाश, ये हुई ना बात, किलोग्राम।
किलोग्राम।
शाबाश।
और अब बारी आती है गद्दे की।
हाँ भाई एक गद्दा है 20 किलोग्राम का।
दो सौ नब्बे किलोग्राम।
बिल्कुल ठीक।
क्या बात है भाई, बच्चे वैसे बहुत होशियार हो गए हैं ना।
हम्म बहुत होशियार।
अब बारी आती है बाँस की सीढ़ी की, जिसका भार है 10 किलोग्राम,
तो बच्चों अब बताओ कुल कितना भार हुआ?
यानी 290 किलोग्राम पहले और अब 10 किलोग्राम मिलके हो गया
तीन सौ किलोग्राम।
बिल्कुल ठीक बताया।
शाबाश 300 किलोग्राम। अच्छा बर्तन तो रह ही गए है ना? तो बर्तन हुए आ, 10 किलोग्राम के।
तीन सौ दस किलोग्राम।
हाँ 310 किलोग्राम।
अरे वाह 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 वाह। तो भाई ये तो सब बच्चों ने मिलकर बता दिया।
क्या बात है, बजाओ ताली।
भाई अन... तो बच्चों अब ये बताओ 310 किलोग्राम 700 किलोग्राम से कम हुआ या ज़्यादा?
कम।
<laughs> बच्चों जैजू और मन्नू ने कहा, अरे घोड़े भाई ये तो बस 310 किलोग्राम है, तुम तो 700 किलोग्राम भार उठा सकते हो। <laughs> घोड़ा शर्माने लगा और बोला,
अरे अरे मेरी तबीयत तो एकदम ठीक है, मैं तो मज़ाक कर रहा था, मुझे कुछ नहीं हुआ। हाँ
मेरा तो सर दर्द भी नहीं हो रहा। मेरी तो टांग भी नहीं दर्द।
हाँ। अरे अरे ये तो बहुत ही हल्का है, अरे मैं अभी ले चलता हूँ। जैजू और मन्नू, अरे तुम भी बैठ जाओ घोड़ा गाड़ी पर, बैठ जाओ शाबाश। और हाँ सुनो सुनो, अरे पापा को भी तो बिठाओ। हाँ
मम्मी को भी तो उठाओ।
अरे हाँ, अरे बुलाओ भाई मम्मी को भी बुलाओ, जल्दी बुलाओ। अब मैं सर पर दौड़ लगाता हूँ। चलो सब मेरे साथ।
अरे अनंत रुको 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 भाई यही रोक दो अपनी घोड़ा गाड़ी को।
हैं?
कुछ और भी बाकी है।
अरे आकृति क्या बाकी है भाई?
आज का सवाल।
सही याद दिलाया तुमने। तो बच्चों आज का सवाल है 310 किलोग्राम 700 किलोग्राम से कितना कम है? यानी कितने किलोग्राम कम है? सवाल एक बार फिर सुन लो। 310 किलोग्राम 700 किलोग्राम से कितने किलोग्राम कम है? तो घर जाकर सोचो और पता लगाओ, लेकिन जाने से पहले बजाओ ताली।
Kitna Halka Kitna Bhari. अभी आप सुन रहे थे ये कार्यक्रम। कलाकार प्रवीण शर्मा, श्वेता और बच्चे, ध्वन्यांकन बटीलैंग लिंगदोह, निर्माण सहयोग मयंक थपलियाल, आलेख, निर्माण, निर्देशन व ध्वनि संपादन वंदना अरिमर्दन तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T.